तो दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्केट के बारे में और आज आप देखिए मार्केट में हमको गजब की तेजी देखने को मिल रही है तो ये तेजी क्यों है इसके पीछे क्या रीजन है उसको हम समझने की कोशिश करेंगे और क्या ये तेजी sustainable है या नहीं उसको भी जानने की कोशिश करेंगे तो basically market को analyze करेंगे Nifty 50 को हम technical chart पे यहां पर analyze करने वाले हैं कहां पर यहांपर support है और कहा market यहांपर झायेगा क्या Nifty all time high पर जायाएगा नहीं देखेंगे technical chart पे और एक बड़ा statement आ रहा है क्यों हो रही है रही इसके पीछे क्या reason है वो मैं आपको समझाने के कोशिश करूँआ और यहां पर अगर आप invested है या फ्रेश investment करना चाहते है तो क्या आपका यहां पर approach रहना चाहिए क्या अभी investment करना भी है नहीं या फिर wait and watch करना है पूरा reason and rational के साथ बताने ही कोशिश करूँआ टेकनिकल चार्ट पर समझेंगे वीडियो के साथ बने रही है तो सबसे पहले हम भात करें निफ्टी में देखिए almost 200 points की तेजी है almost 1.40% की आसपास निफ्टी तेजी देखने को मिल रहा है करीब करीब पोने दो बजे के आसपास तो यहां पर अच्छी खासी तेजी है तेजी क्यों है तो अगर आप देखें futures तो real time stock index futures आप देख रहे हैं तो nifty और bank nifty में आप देखिए futures में हमको अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है तो गजब के यहां पर futures अब है और अगर मैं Dow Jones, S&P, NASDAQ यानि की US markets की बात करूँ तो उनके futures भी almost flat यह हमको देखने को मिल रहे हैं बहुत ज़्यादा negative देखने को नहीं मिल रहे हैं अला कि 21 तारीक यानि की कल के दिन एक बहुत बड़ी यहां पर meeting होने वाली है economic point of view से उसके बावजूद market में आप देखिए US के markets में बहुत ज़्यादा हैं पर गिरावट नहीं हो रही, volatile मामला नहीं है तो उसकी वज़े से मुझे लग रहा है market यहां पर हमारा market वैसे ही यहां पर एक तो वैसी resilient है उसको उसकी वज़े से भी यहां पर beat करता हूँ नजर आ रहा है तो nifty futures definitely यहां पर अब है European markets भी आप देखिए तो almost flat to positive हमको देखने को मिल रहे ह है ऐसा प्रतीत हो रहा है शायद है यहां पर फैड है 75 basis points हाइक करने वाला है अगर देखिए मान लिए 75 basis points हाइक करते हैं तो मुझे लगता है market और ज्यादा तेज होता हूँ नजर आएगा लेकिन अगर 100 basis points हाइक कर दी जो की काफी चर्चा में है भी तब भी मुझे लगत है market जादा गिरेगा नहीं क्योंकि already factored in हो चुका है let's see कल का दिन बहुत important है कल हम यहां पर यह सारी चीज़े देखेंगे तो यह जो rally है आज की जो rally है यह कही ना कहीं जो तो हो सकता है sustainable ना हो क्योंकि अगर कुछ ना कुछ यहां पर उल्टा सीधा अगर हाइक यहां पर क मतलब एक decade की यहां पर बात हो रही है जो US के bond market है वो बहुत हाई हमको देखने को मिल रहे है और आपको पैदा जब भी bond market यहां पर जब treasury yields बढ़ती है तो definitely bond yields बढ़ती है तो यहां पर equity market के लिए वो एक खत्रा होता है क्योंकि safe heaven होता है यहां पर treasury yields यानि कि bond market तो equity market के से पैसा निकलता है यहां कई बार चर्चा कर चुके अब तक तो आपको यहां पर रट चुकी होगी चीज़े तो यह समझिए कि bond market मजबूत होता है तो equity market यहां पर कमज़ोर होगा और यहां पर अगर interest rate और ज़्यादा हाई करी तो फिर और भी यहां पर हमको bond market bond yields बढ़ती ह देखने को मिल सकती है तो देखिए decade high पर हमको treasury yields देखने को मिल रही है तो यह जो rally है निफ्टी में तो हो सकता है जाद सस्टेन ना करें मैं ऐसा नहीं कि निफ्टी यहां से बहुत गिर जाएगा लेकिन ऐसा नहीं कि यहां से हमको और फिर जबरदस और rally भी आती हुई द तरफ से आप देखिए कि यहां पर क्या वो कह रहे है कि India is the best bet in the global economy क्यों क्योंकि UK, US, Europe appear headed for a recession while there are problems in China, India जो है politically बहुत ही well settled है और भी कई सारी चीज़े उन्होंने यहां पर किया तो आप इस interview को जाके पढ़ सकते हैं तो हिंदुजा ग्रूप के जो chairman है वो यहां पर काफी बुलिश नजर आ रहे हैं और सिर्फ यहीं नी दोस्तों जितने भी conglomerate है इंडिया के आप कितने भी interview पढ़ेंगे सब बुलिश यहां पर नजर आ रहे हैं जिया उसको चाहे हिंदुजा ग्रूप हो चाहे अडानी ग्रूप हो आप देखिए अडानी ग्रूप कितना नि emerging या फिर developed economies वो यहां पर अभी सही नहीं चल रहे हैं उनकी जो हालत था खराब है इंडिया यहां पर ठीक है इसलिए आप देखिएगा कि इंडिया जब गिरता है तो यहां पर उससे जितना गिरता उससे तेजी से जादा recover करता है ठीक है तो यहां पर अगर निफ्टी के analysis recovery आई तो देखिए कि अगजब की हमको recovery आते हुए देखने को मिली है और एक ही जो trend line मैंने ड्रॉ की थी यहां पर यह वाला जो support था इसी का support लेकर वापिस market उपर जा चुका है तो कहीं न कहीं ऐसा लग रहा है निफ्टी इस year end तक यहां पर अपने all time high पे हमको जाता हु market तब भी कोई दिकत नहीं है हम तो वैसे भी long term निवे शक है market हाई जाएगा तो खुशी होगी नीचे जाएगा तब भी खुशी होगी accumulate करने का मौका मिलेगा तो market में बने रहना काफी important है अगर आप गिरावट में panic में बेज देंगे तो फिर देखिए यह जो चीज़े ह आपको 10 नहीं इनफेक्ट आगे 10-20 साल की कहानी है इंडिया इसको आपको definitely play करना है तो market में बने रहना जरूरी है बहार निकल जाएंगे तो फिर कुछ भी नहीं कर पाएंगे नहीं बेज पाएंगे नहीं खरीद पाएंगे साइड लाइन से देखते रहेंगे और बस कोस लिस्टिंग होई है और तब से लेकर यह stock लगातार भाग रहा है अब अगर मैं टेक्निकली बात करूं तो देखिए इसका जो लो था वो करीब 300 का था और अभी कितना हो चुका है 500-600 के आसपर मतलब मोटा मोटा बात करें तो stock double हो चुका है 3-4 महीनों में में June, July, August ठीक ह अब यहां पर क्या buying करनी है और नहीं करनी तो देखिए company अच्छी है इसमें कोई शक नहीं है यहां पर अगर मैं company के positives की बात करूँ तो यहां पर देखिएगा आप की footwear इंडिया की largest sport and ethelazor footwear brand ही है जहां पर इसका market share around I think 17% के आसपास है और यहां पर vertically integrated company है manufacturing जो इसका ecosystem है वो vertically integrated है distribution network काफी अच्छा है और यहां पर premiumization को यह काफी जादा है आपर तबज्यो दे रहे हैं मतलब premiumization कर रहे हैं अपने portfolio का तो इनक SKUs हैं वो काफी अच्छे हैं casual running floater slipper flop sandal जितने में मतलब काफी अच्छे है खास SKU है और उसको भी enhance कर रहे हैं मतलब premiumization की तरफ यह कदम रख रहे हैं और उसके लिए अपने EBO reach को यह बढ़ा रहे है मतलब exclusive brand outlet है उसके reach को यह लगातार बढ़ा रहे है they are planning to expand it in the core markets जो इन automation की तरफ जाएंगे तो यहां पर margins बढ़ते हुए देखने को में सकते हैं और already काफी अच्छे margins पर यह company काम कर रही है तो company अच्छी है आपर कोई शक नहीं है लेकिन यहां पर आपको देखना पड़ेगा क्या है अब अभी बाइंग करने के लिए सही है नहीं मौका जी न हो चुका है अब इस महेंगे stock को खरीदने के लिए मुझे लगता है आपको यहां पर risk reward ratio बिल्कुल भी favorable नहीं है आपके लिए तो आप यहां पर थोड़ा wait and watch कर सकते हैं और negative भी समझे तो आप competition भी लगातार बढ़ रहा वैसा है नहीं कि सिर्फ campus campus ही है, relax हो है, bata है, khadim है, ठीक है, Mirza International है, red tape अगरा है, अगर मैं बात करूं, competition फॉरण जो ब्रैंड्स है उनकी तरफ से भी काफी बढ़ता हूँ नजर आ रहे है, क्योंकि sports और athleisure में उनका market share भी काफी बढ़ता हूँ जा रहे है, जैसे कि Reebok, Adidas, ठीक है, Nike, Puma, Wans हो गया, और Essex हो गया, किसी भी company को किसी भी level पर खरीदना, यह अच्छा नहीं है, और यह हमने पिछले 2 साल में सीखा है, तो valuation को हमेशा respect करना है, इस valuation मुझे लगता है, यह risk reward is favorable नहीं है, और आपको यहां पर पहले से निवेशित हैं, तो इसमें निवेशित रही है, इस momentum को play कीजिए, अब momentum अगर हम अभी निकल जाएंगे, तो फिर miss कर देंगे, डानी स्टॉक्स में भी valuation ज्यादा थे, उसके momentum को भी miss कर दिया होता किसी ने, तो फिर वो देखता है रहे जाता, तो मैं आपको नहीं कह रहा है, जो निवेशित हैं, वो यहां पर बने रही है, यह 10 EMA जो है, यह 10 E profit booking कर सकते हैं, अगर आप बहुत इनिचलिस तरों से हैं, तो profit booking कर सकते हैं, मैंसा नहीं बहुता, पूरा निकाल लीजिए, partial profit booking कर सकते हैं, 50 day moving average को यह जब तोड़ेगा, तो आप इसमें और अपना पैसा निकाल सकते हैं, जिरे जिरे partial profit booking आप कर सकते हैं, क्योंकि valuation बहुत तो इसलिए आपको थोड़ा से हैं, आप साफधान और सतर्ग रहने की ज़रत है, तो buying करनी है, तो आप इसमें buying मेरे ख्याल से अभी मत कीजिए, wait and watch कीजिए, हो सकता है, यह stock यहां से भागता ही रहे, continue, लेकिन यही stock थोड़ी है, दो मार्केट में, और भी हमको अच्छे stocks मिल रहे हैं, मार्केट में, जिनका margin of safety जहां पर मिल रही है, risk reward जहां पर favorable है, तो अगर आप 140 के PE पे यहां पर निवेश करेंगे, एक लाग रुपे लगाएंगे, तो फिर मान के चलिए गए हैं पर बहुत मुश्किल है पैसा बनाना, तो क्योंकि 140 का PE sustainable नहीं है, 30, 20, 30% की growth के लिए इतना high PE देना है, यहां पर definitely बहुत ही ज़्यादा नुकसान दायक हो सकता है, तो valuation के respect करना पहुत ज़्यादा जरूरी है, अगर भागता है तो भागने दीजिए, और दूसरे stock से हमारे पास, वहां पर buy कर लिजे, relax हो देखिए, उससे अच्छे valuation पे मिल रहा यह stock ऊपर जाए थोड़ा, लेकिन एक पर इसको consolidate करने दीजिए, थोड़ा यहां पर valuation को ठंडा होने दीजिए, तब इसमें आप निवेश कर सकते हैं, तो यह है दोस्तों पूरा analysis, I hope यह वीडियो आपको informative लगा होगा, और अल्यदी कल के दिन जो वीडियो आये थे, वो बहुत important वीडियो है, और चैनल को subscribe नहीं कराभी तक subscribe कर लीजे, मिलते हैं next वीडियो में, till then take care, bye bye.